आइए बच्चों, कल तक अपन लोगों ने, एक बच्चा मेरे से पूछ रहा है कि सर क्लब्ड इनकम और डीम्ड इनकम में क्या डिफरेंस होता है। अभी मैं समझाता हूँ, एक बार आइए आप लोग। बच्चों अभी तक अपन लोगों ने डीटी को इस तरह से पढ़ा। देखिए हमेशा जब भी डीटी पढ़ो ना तो तुम्हारे दिमाग में बस ये टेबल याद आ जानी चाहिए और घर में ये चार्ट बना लो, एक दीवार पे लगा लेना और जाते जाते है ना इसको देखते हुए जाया करो, आपको बहुत सिंपल लगेगा बच्चों। दिस इज द, मेरे हिसाब से यही इनकम टैक्स है। देखो आपको पता है इनकम टैक्स में टोटल 90 सेक्शन है जो हमको लगातार पढ़ने हैं। वैसे 298 बट पढ़ने कितने हैं? 90। वन बोलो फटाफट और जोश के साथ बोला करो, applicable 2 3 4, 1 applicable, 2 definition, 3 previous year and 4 charging section. ये बोलता है कोई भी पर्सन प्रीवियस ईयर में क्या कमाता है? इनकम। कोई भी पर्सन प्रीवियस ईयर में क्या कमाता है? इनकम। तो टैक्स लगेगा अगले साल अगर आपकी टोटल इनकम 2.5 लाख से ज्यादा है। और टोटल इनकम क्या होती है? ये जो वैल्यू निकल के आएगी यहां पे, इसको क्या बोलते हैं? Total income. तो कोई भी पर्सन प्रीवियस ईयर में इनकम कमाएगा और उसकी टोटल इनकम अगर 2.5 लाख से क्या है ज्यादा है, तो उस पर क्या लगेगा बच्चों? टैक्स लगेगा। यहां तक की बात समझ में आ गई? अच्छा, अब हमारे पेरेंट जो भी इनकम कमाते हैं, जो भी, जैसे मान लो एक क्लाइंट आया, जैसे मेरे पास ये आई, तो मैं इससे पूछूंगा तू पर्सन है, है इनकम कमाई, हाँ, कितनी इनकम कमाई? बोला सर मैंने 6 प्रकार की इनकम कमाई। तो उसने जितनी भी इनकम कमाई है ना, इसने जितनी भी क्या कमाई है इनकम, है ना, जितनी भी क्या कमाई है इनकम, तो मैं क्या करूंगा उन सबको पहले ग्रुपिंग करूंगा। क्या करूंगा बच्चों? ग्रुपिंग। तो इनकम टैक्स में टोटल इनकम निकालने के लिए ऐसे ही कर देते हैं, पहले ग्रुपिंग करनी होती है। ग्रुपिंग बताओ कैसे कैसे ग्रुपिंग करनी होती है। सेक्शन 14 बोलता है जो भी आप इनकम कमाते हो बताओ उसको कितने हेड में लेके जाओ, 5। पहला कौन सा? Salary, house property, B and P, capital gain और अदर सोर्स। सैलरी के सेक्शन 15 से 17, हाउस प्रॉपर्टी के 22 से 27, बी एंड पी के कैपिटल गेन से 55 और अदर सोर्स 56 से 59।
हम एक चैप्टर पढ़ेंगे जिसका नाम है सैलरी। जब हम जॉब करते हैं तो हमारी कंपनी हमको तरह तरह के बेनिफिट देती है, सैलरी, कमीशन, बोनस, परक्विजिट्स, कार, फर्नीचर, कई चीजें देती है। मान लो सब चीजें तुमको दो दो लाख की मिल गई, दो दो लाख के दस बेनिफिट मिल गए, पैकेज कितना हुआ बीस। क्या इनकम टैक्स में पूरे बीस पे टैक्स लगता है? आंसर है नो। जब आप चैप्टर पढ़ेंगे तो उसमें लिखा हुआ है सैलरी से नाम से जो पैसा मिलेगा पूरा टैक्सेबल, बोनस के नाम से मिलेगा पूरा टैक्सेबल, अलाउंस के नाम से मिलेगा आधा एग्जेम्प्ट आधा टैक्सेबल, परक्विजिट के नाम से मिलेगा पूरा एग्जेम्प्ट। तो ऐसे हर चीज का अलग अलग ट्रीटमेंट है। तो मिला बीस, तो उसमें कुछ तो पूरे टैक्सेबल हो जाएंगे, कुछ पूरे एग्जेम्प्ट हो जाएंगे, कुछ आधे एग्जेम्प्ट और आधे, वो सब माइनस कर कराने के बाद जो वैल्यू आती है उसको बोलते हैं इनकम फ्रॉम सैलरी। तुम्हारे को किराया मिला, मकान का क्या मिला है? किराया। मान लो तुमको छह लाख का किराया मिला और किराया होने के बाद तुम्हारे पूरे साल में रिपेयर, मेंटेनेंस, ये खर्चे हो गए। मान लो कितने खर्चे हुए? चार लाख के। तो अगर एक लेमैन की बात करूं, सामान्य आदमी की बात करूं, वो क्या सोचेगा? छह लाख में से चार लाख माइनस कर दो, दो लाख इनकम है। बट हाउस प्रॉपर्टी में ऐसा नहीं होता। वहां क्या होता है, जितना भी तुम्हारा रेंट आता है उसका थर्टी परसेंट क्या हो जाता है? माइनस। ऐसे करके। लेकिन बच्चों ये तो अभी छोटी छोटी बातें हैं, जब आप पढ़ेंगे ना उसके अंदर डीप में जाके तो आपको पता चलेगा कि बारह दिन क्यों पढ़ते हैं हम हाउस प्रॉपर्टी। ओके बच्चों, बिजनेस, अगर मैं बिजनेस कर रहा हूं तो जो भी मेरी बच्चों से फीस आई, मेरे कम से कम तीस पैंतीस प्रकार के खर्चे होते हैं। मान लो तीस फीस आई तीस लाख रुपए और मेरे हर खर्चा बीस हजार का हुआ, तो पता क्या पढ़ाऊंगा? ये खर्चा लेस होगा, ये नहीं होगा, ये लेस होगा, ये नहीं होगा, ये होगा, ये, उन सब जो जो लेस होंगे वो माइनस कर देना, उसको क्या बोलेंगे? Income from B and P. One applicable, two definition, three previous year, four charging section, ठीक है, फोर्टीन इनकम को वहां लेके जाओ हेड्स में, और ये हेड्स हो गए। पंद्रह से सत्रह सैलरी, अट्ठारह उन्नीस बीस इक्कीस हट गए, बाईस से सत्ताईस हाउस प्रॉपर्टी, ट्वेंटी एट से फोर्टी फोर बी एंड पी, और फोर्टी फाइव से फिफ्टी फाइव वेल गेन। और कोई इनकम जो चारों हेड में नहीं जाएगी वो कहां जाएगी? Other source. अब कैपिटल गेन में क्या होता है, तुमने मान लो दो लाख की जमीन खरीदी, दो लाख की जमीन को एक करोड़ में बेच दिया, गेन कैसे निकालेंगे? लेमैन की भाषा में एक करोड़ माइनस दो लाख। बट जब आप चैप्टर पढ़ेंगे तो ऐसा नहीं होगा, गेन निकालने का तरीका थोड़ा सा क्या है, अलग है। अच्छा मान लो गेन निकाल दिया, सत्तर लाख का गेन आया, तो क्या पूरे सत्तर लाख पर टैक्स लग जाएगा? ऐसा नहीं होगा। इस चैप्टर में लिखा हुआ है अगर मकान बेचकर मकान खरीदते हो, क्या बोला मैंने, जैसे मान लो आपको सत्तर लाख का गेन हुआ और आपने नया मकान खरीद लिया पचास लाख का, तो सत्तर में से पचास माइनस कर देना, बैलेंस पे क्या लगेगा? टैक्स। तो ऐसी कई प्रकार की टैक्स प्लानिंग होती है, सरकार ने हमको बेनिफिट्स दिए हैं। तो इस चैप्टर में आपको दो चीज सीखनी है, कैपिटल गेन कैसे कंप्यूट करेंगे और गेन निकालने के बाद क्या पूरे पे टैक्स लगेगा या हमको कुछ बेनिफिट्स मिलते हैं। यस, बेनिफिट्स मिलते हैं, उस गेन में से बेनिफिट माइनस करेंगे, वो जो वैल्यू आएगी उसको बोलेंगे इनकम फ्रॉम कैपिटल गेन। और कोई इनकम जो चारों एड में नहीं आई कहां जाएगी? Other source. बोलो बच्चों, यहां तक की बात समझ में आ गई क्या बच्चे आपको?
अच्छा अब आइए, ये तो हुआ खुद की। तो जैसे क्लाइंट आया, पर्सन था, इनकम थी, हेड में अरेंज किया और उसको रेस्पेक्टिव हेड के बेनिफिट देके उसकी इनकम निकाल दी। अब उससे एक क्वेश्चन पूछना, तेरे माइनर है क्या? बोला है। अगर माइनर कोई इनकम कमाता है तो क्लब किसमें होती है? पेरेंट्स में। तो ऐसी सात इनकम होती है जो कमाता कोई और जुड़ती किसी और। जैसे कीर्ति मैम है, वो मेरे पैसे से कमाए, मैंने पैसा दिया और कीर्ति मैडम ने कमाया, वो मेरी इनकम मानी जाएगी। तो इसको बोलते हैं क्लबिंग। क्लबिंग का मतलब क्या होता है? कमाता कोई और जुड़ती किसी। तो बच्चों ये भी हमने लास्ट क्लास में पढ़ लिया था, बोलो बच्चों, सेक्शन 60 से 65, ये क्लबिंग हो गया। उसके बाद अब आती है अनडिस्क्लोज इनकम। क्या आती है बच्चों? Undisclose income. अनडिस्क्लोज इनकम को डीम इनकम बोलते हैं, पर अभी मैंने इसके बारे में आपको बताया नहीं, बाद में बात करूंगा। इन दोनों को क्या कर लो आप, जोड़ लो। बताओ, हम जो भी इनकम कमाते हैं हेड में अरेंज करते हैं, बेनिफिट्स देते हैं, बच्चों की इनकम जोड़ते हैं और डीम इनकम को जोड़ते हैं। क्या जोड़ते हैं बच्चों? डीम इनकम क्या होती है सर, अभी आपने बताया नहीं। अच्छा, उसके बाद बच्चों हम लेस क्या करते हैं? सेट ऑफ लॉस। क्या बोला बच्चों? Set off and carry forward क्या? लॉस। सेक्शन 72 क्या? 80। वो आप क्या कर लो, माइनस। बच्चों ये होता है जैसे मान लो मेरे सैलरी में इनकम है, हाउस प्रॉपर्टी में लॉस है, या 6 लाख की इनकम या 2 लाख का लॉस, तो क्या ये आपस में माइनस होंगे या केवल इनकम इनकम पे टैक्स लगेगा? बोलो क्या कहता है दिल? कुछ होंगे और कुछ नहीं होंगे। कौन से होंगे और कौन से नहीं होंगे, इसके लिए लॉ में एक चैप्टर बनाओ, इसका नाम क्या है? सेट ऑफ द लॉस। तो बताइए वो लेस कर लो, इसको क्या बोलेंगे बच्चों? इसको बोलेंगे हम ग्रॉस टोटल इनकम। बस एक कदम दूर है, 90 तक पहुंचने वाले हैं। तो चलो मेरे साथ बोलो, वन वन ऑनलाइन तुम भी बोला करो, 2 ऑल डेफिनेशन, 3 प्रीवियस ईयर, 4 चार्जिंग सेक्शन, 5 से 13 सर आज बता दूंगे आप, 14 हेड्स ऑफ इनकम, 15 टू 17 सैलरी, 18 से 21 नहीं है, हाउस प्रॉपर्टी 22 से 27, बी एंड पी 28 से 44, कैपिटल गेन 45 से 55, अदर सोर्स 56 से 59, क्लबिंग 62 65, अनडिस्क्लोज इनकम और 70 से 80 सेट ऑफ। फिर मैंने आपको बताया था कि हमारे जो हम पैसा कमाते हैं, जैसे मान लो मेरे पास बच्चों से 20 लाख आए, 4 लाख कहां खर्च हो गए? कहां खर्च हो गए? ऑफिस में। बचे कितने? 16। 9 लाख कहां खर्च हो गए? घर में। बचे कितने? 7। अब 7 का मैंने इन्वेस्टमेंट कर दिया, गोल्ड, शेयर, जमीन, मकान, ये वो, बताओ कितने बचे? 3। बताओ टैक्स कितने पर लगता है? 20, 16, 7 या 3? 16। इनकम टैक्स में जो कमाने से संबंधित क्या होते हैं खर्चे, वो तो लेस होते हैं, जो पर्सनल होते हैं ना वो लेस नहीं होते।
समझ गए? लेकिन, लेकिन एक चैप्टर बना हुआ है, इसका नाम क्या है? डिडक्शन। क्या नाम है बच्चों? डिडक्शन अंडर सेक्शन 80C से या कुछ नोटिफाइड जो खर्चे होते हैं, क्या होते हैं बच्चों, उनका हमको क्या मिलता है बच्चों? डिडक्शन। वो कौन से होते हैं मैं आपको बताऊंगा। नोटिफाइड खर्चे और नोटिफाइड इन्वेस्टमेंट का लॉ में क्या मिलता है? डिडक्शन। उसको क्या बोलते हैं? Total income. और ये वैल्यू अगर तुम्हारी ढाई लाख से क्या है, ज्यादा है, तो बताओ तुम पे क्या लगेगा? Income tax. और अगर तुम्हारी ये साठ से सेवेंटी नाइन है, कितनी है, तो तीन लाख से ज्यादा है तो क्या लगेगा? टैक्स। और अगर तुम्हारी एज अस्सी प्लस है, क्या है बच्चों, तो बताओ क्या होगा? पांच। और इसको लॉ में बोलते हैं टैक्सेबल लिमिट। चार्जिंग सेक्शन देखो, चार्जिंग सेक्शन क्या लिखवाया था? कोई भी पर्सन, कोई भी पर्सन प्रीवियस ईयर में क्या कमाता है? इनकम, तो टैक्स लगेगा अगले साल, लेकिन टैक्स तभी लगेगा जब उसकी ये वैल्यू टैक्सेबल लिमिट से ज्यादा है। और ये वैल्यू निकालने के लिए कैसे करते हैं? इनकम को पांच हेड में लेके जाओ, सात इनकम को अपनी इनकम में जोड़ लो, लॉस को क्या कर लो? माइनस, और नोटिफाइड खर्चे का क्या ले लो? डिडक्शन इज इक्वल टू क्या? Total income. इतनी बातें हमने बच्चों लास्ट क्लास में पढ़ी थी। आई होप सबको रिकॉल हो गया होगा बच्चों। चले आज आगे, इसका भी दे दो ओवरव्यू। अब सुनो बच्चों, बच्चों एक किसान है, किसान बताओ किसान इनकम कमा रहा है और दस लाख कमा रहा है, बताओ टैक्स लगेगा नहीं लगेगा? देखो किसान, अब देखो चेक करने का तरीका क्या है, किसान पर्सन है, किसान ने इनकम कमाई और किसान की टोटल इनकम, किसान पे भी क्या लगेगा? टैक्स लगेगा। बोलो लगेगा नहीं लगेगा मुझे बताओ। बट हमारी सरकार चाहती है कि कुछ चीजों पे टैक्स ना लगे, कुछ चीजों पे टैक्स। आज बताओ सारे कानून हर साल पार्लियामेंट में जो कानून आते हैं इसको देखकर बनाए जाते हैं किसानों को। हमारे देश का नारा क्या है? जय जवान जय किसान। अभी सारे आंदोलन कभी वापस नहीं हुए, मतलब जो भी बिल आए कभी वापस नहीं हुए। कौन सा बिल वापस हुआ? किसानों। इंडिया की सत्तर परसेंट आबादी गांवों में रहती है, अगर उन पे क्या लगा दिया, टैक्स लगा दिया, तो बच्चों क्या होगा? चुनाव जीत नहीं पाओगे आप, बोलो। इसलिए गवर्नमेंट ने क्या किया, एक चैप्टर बनाया, कौन सा? एग्जेम्प्टेड इनकम। क्या बनाया बच्चों? कुछ इनकम क्या होगी? एग्जेम्प्ट होगी, मतलब उस पर टैक्स लगेगा ही नहीं। उसके लिए सरकार ने काला चश्मा पहन लिया, इग्नोर, मतलब उस पर टैक्स लगेगा ही। तो जितनी भी इनकम क्या होती है, एग्जेम्प्ट होती है, क्या बोला मैंने, वो आपको क्या मिलेगी? सेक्शन टेन। तो बच्चों वो मैंने जगह छुड़वाई थी ना आपको, पंद्रह बीस लाइनें छुड़वाई थी आपको, है ना? कितनी लाइनें छुड़वाई थी? पंद्रह बीस। अब देखो ढंग से देखना, मैंने सेक्शन फोर पढ़ाने के बाद आपको बोला था कि बच्चों स्पेस छोड़ दो, कितने लाइन होगा? पंद्रह बीस लाइन होगा। आठ लाइनें छोड़कर क्या बोला मैंने, एक ऐसे लाइन खींचो।
भाई पंद्रह लाइनें छुड़वाई थी ना, आठ लाइनें छोड़ के फिर एक लाइन खींचो। अब सेंटर में लिखो एग्जेम्प्टेड इनकम, सेंटर में लिखिए क्या, कौन सी इनकम? एग्जेम्प्टेड इनकम। तो बच्चों एग्जेम्प्टेड इनकम है, इसका सेक्शन लिखो ब्रैकेट में टेन टू थर्टीन बी, दस से तेरह बी, टेन टू थर्टीन बी। एक चैप्टर बना हुआ है, सबसे छोटा चैप्टर है, उसका नाम क्या है? एग्जेम्प्टेड इनकम। क्या नाम है? सबसे पहले लिखो टेन वन, टेन वन, ज्यादा मतलब लाइनें मत छोड़ना, मतलब कम से कम लाइन है ना। टेन वन, एग्रीकल्चर इनकम एग्जेम्प्ट होती है, agriculture income in India exempt. क्या लिखा मैंने? Agriculture income in India exempt. कौन सा सेक्शन है? टेन वन। बताइए एग्रीकल्चर इनकम क्या होती है बच्चों? एग्जेम्प्ट होती है। पाकिस्तान वाली या इंडिया वाली? इंडिया वाली। अगर आप इंडिया में एग्रीकल्चर इनकम कमाते हो तो बताइए क्या होता है? एग्जेम्प्ट होता है। बताओ, मैं कहता हूं कि तुम्हारी इनकम एग्जेम्प्ट है, तुम्हारे लिए खुशखबरी वाली बात है नहीं है? है। क्या नहीं लगेगा टैक्स? बताओ पंजाब और हरियाणा के किसान क्यों पैसे वाले हैं? क्योंकि वहीं बीएमडब्ल्यू सब ज्यादा क्यों बताओ? क्योंकि वहां पे मेन कमाई कौन सी है? एग्रीकल्चर। और एग्रीकल्चर इनकम क्या होती है? एग्जेम्प्ट होती है। बात समझ में आई? अच्छा, उसके बाद लिखो टेन, टेन टू से लेके टेन फोर्टी एट, टेन टू से लेके कौन सा? टेन फोर्टी एट। इसके बारे में मैं थोड़ी देर बाद बात करूंगा। उसके बाद लिखो टेन डबल ए, कौन सा? टेन डबल ए। लिखो income of SEZ unit, income of SEZ unit exempt from tax. Income of SEZ unit क्या?
Exempt from tax. Ten one agriculture exempt, ten two से टेन फोर्टी एट, अभी रुक जाओ, टेन डबल ए सेज। आपने सुना सेज का नाम? नहीं सुना? बच्चों जैसे ये Jaipur है, क्या है ये? Jaipur है। अभी अपन कहाँ बैठे हुए हैं? टोंक रोड पे हैं। बोलो अपन कहाँ हैं? टोंक रोड पे। अगर आप टोंक रोड पे बैठ के काम करते हो तो हम इसको लॉ में बोलते हैं डोमेस्टिक टैरिफ एरिया। क्या बोलते हैं बच्चों? आपको पता है सांगानेर में अगर आप जाओगे तो गवर्नमेंट ने एक एरिया को डेवलप किया, गवर्नमेंट ने एक एरिया को क्या डेवलप किया शानदार, जिसको बोलते हैं सीतापुरा सेज। सुना आपने? सीतापुरा क्या सेज, ये आपको सांगानेर साइड पे मिलेगा। ऐसे ही जब आप अजमेर रोड पे जाएंगे तो वहां पे आपको मिलेगा महिंद्रा सेज। क्या मिलेगा बच्चों? महिंद्रा सेज। पहले गवर्नमेंट ने एक जमीन को, बंजर जमीन को अच्छा खासा डेवलप किया और वहां जमीन को डेवलप करके लोगों को जमीन बेची और बोला कि अगर आपने यहाँ फैक्ट्री लगाई, क्या लगाई बच्चों? फैक्ट्री लगाई मैन्युफैक्चरिंग वाली, या कंप्यूटर सॉफ्टवेयर बना रहे हैं, क्या बना रहे हैं बच्चों? और फिर यहां से बैठकर आप क्या करते हो? एक्सपोर्ट करते हो। पहले पांच साल तक पूरा प्रॉफिट एग्जाम। क्या बोला मैंने? पहले पांच साल तक प्रॉफिट एग्जाम। क्या नियम है लो बताओ, लो क्या है? अगर कोई आदमी क्या करता है, सेज में जाकर क्या लगाता है, फैक्ट्री मैन्युफैक्चरिंग करता है, या दूसरा सेज में बैठकर कंप्यूटर का क्या करता है, सॉफ्टवेयर डेवलप, और फिर क्या कर देता है, एक्सपोर्ट। तो बताइए आपका पूरा प्रॉफिट क्या है? एग्जाम। कितने साल तक? पूरा प्रॉफिट एग्जाम, नो टैक्स। टीसीएस, इंफोसिस सब कहां मिलेंगे आपको? सेज में मिलेंगे। क्यों मिलेंगे? क्योंकि प्रॉफिट क्या हो जाता है, एग्जाम हो जाता है। बताओ सरकार ने क्यों किया ऐसा? बच्चों हम, हम क्या चाहते हैं कि हमारे देश का जो फॉरेन रिजर्व है, बताओ डॉलर क्या बढ़े? बढ़े। डॉलर कब बढ़ेगा? जब इंपोर्ट होगा, एक्सपोर्ट होगा? एक्सपोर्ट होगा। बच्चों ये हमारी गवर्नमेंट के लाडले हैं, माँ का लाडला, ये माँ का लाडला। कैसे? आज बताओ तुम्हारे घर में दो भाई है, एक रुपीज में कमाता है और एक, एक डॉलर में कमाता है। क्या बोला मैंने? एक रुपीज में कमाता है और एक, बताओ ज्यादा घी किसकी रोटी पे लगेगा? एक बच्चा बोलेगा नहीं सर माँ का प्यार तो माँ का होता है, ऐसे थोड़ी होता है। अरे बच्चों कहने की बात है, फिर भी घर में जो ज्यादा कमाएगा उसको थोड़ा बहुत तो घी ज्यादा ही लगेगा बच्चों। तो बच्चों ये डॉलर लेके आ रहा है, क्या लेके आ रहा है? डॉलर। ये माँ के लाडले हैं। इसलिए सरकार ने क्या बोला, अगर आप फैक्ट्री का लगाओगे सेज में तो हम आपको क्या करेंगे, क्या आपका पांच साल तक प्रॉफिट एग्जाम, अगले पांच साल तक फिफ्टी परसेंट एग्जाम, और अगले पांच साल तक कंडीशन पूरी करने पे फिफ्टी परसेंट एग्जाम। अब मान लो मुझे फैक्ट्री लगानी है, मेरा एक्सपोर्ट का काम है, एक्सपोर्ट का काम है, मुझे फैक्ट्री लगानी है, अगर मैं यहां लगाऊंगा तो कोई एग्जाम्प्ट, और यही फैक्ट्री अगर मैं, तो फायदा क्या है?
और ये बताओ हमने सेज में फैक्ट्री लगाई, this is the tax evasion, this is the tax avoidance, या this is the tax planning. Planning, क्योंकि लॉ में लिखा हुआ है, हमको चोरी थोड़ी कर रहे हैं, लॉ ने हमको राइट दिया है और हम फायदा उठाओ वो करो आप। तो जितने भी लोगों को लॉ की समझ होती है, बताओ वो फैक्ट्री का लगाते हैं सेज में, जो एक्सपोर्टर्स होते हैं सेज में लगाते हैं। समझ गए बच्चों क्या बोल रहा हूँ यहाँ पे? तो आज बात करते हैं यहाँ पे डीटी हो गया, क्या हो गया से। आज जैसे आप देखना बेंगलोर, बेंगलोर पूरा आईटी हब है, तो बेंगलोर सिटी तो बहुत दूर है, क्या बोला मैंने, और जहां पे उनका एयरपोर्ट है ना वो सिटी से कम से कम दो तीन किलो, मतलब दो, दो घंटे का रास्ता है सिटी से। इतनी दूर एयरपोर्ट क्यों? क्योंकि बेंगलोर एयरपोर्ट के पास ही आईटी हब बना रखा है। क्या बना रखा है बच्चों? और वहां पे क्या वो पूरा सेज है। क्या है बच्चों? सेज। तो अब लोग बाहर से आते हैं, एयरपोर्ट से उतरते हैं और रात क्या सेज में नौकरी करने चले जाते हैं। बताओ इतनी वैल्यू है सेज की, इसके चक्कर में सरकार ने बगल में क्या बना दिया? एयरपोर्ट बना दिया। सिटी से दो किलोमीटर, दो घंटे का रास्ता है क्या बेंगलोर में? और बताओ सारी फैक्ट्रियां वहीं क्यों है, सेज में ही क्यों है, सिटी में क्यों नहीं है? क्योंकि अगर सिटी में लगाएंगे तो कोई एग्जम्पशन नहीं है, अगर आप सेज में लगाओगे तो आपका प्रॉफिट क्या है? एग्जम्प्ट। तो ये समझदार आदमी को क्या करना चाहिए? अच्छा तो बताओ सेक्शन टेन डबल ए समझ में आया नहीं है? हाँ बोलो, हाँ आइए बोलो। ठीक है, टेन वन हो गया, और कौन सा हो गया? टेन टू से टेन फोर्टी अभी बताना बाकी है। ग्यारह से तेरह, टेन डबल ए बता दिया मैंने, अब लिखो ग्यारह से तेरह, तेरह ए और थर्टीन बी। बताओ कौन कौन सी इनकम एग्जाम्प्ट होती है? एक तो एग्रीकल्चर वालों की, एक जिसकी सेज में क्या है फैक्ट्री। अब सुनो नेक्स्ट, ग्यारह से तेरह। अच्छा ये गोविंद देव जी का मंदिर, गणेश जी का मंदिर, तिरुपति बालाजी, बताओ ये पैसा कमाते नहीं कमाते? बहुत कमाते हैं। देखो सर इनको देखो कितने रिएक्शन देखो इनका कितना, बहुत कमाते हैं वो तो। तो बताओ क्या इन पे टैक्स लगता होगा नहीं लगता होगा? गोविंद देव जी का मंदिर क्या है? गोविंद देव जी ट्रस्ट के नाम से बना रखा है। क्या ये इंडिविजुअल है? भगवान इंडिविजुअल है, भगवान फर्म है, भगवान कंपनी है। तो सबसे पहले पर्सन भी तो होना चाहिए। क्या होना चाहिए बच्चों? पर्सन। जब आप पर्सन की डेफिनेशन पढ़ेंगे तभी मैंने क्या क्या बताया है, इंडिविजुअल, एच यू एफ, कंपनी और फर्म। जब आप पर्सन की डेफिनेशन पढ़ोगे तो आर्टिफिशियल पर्सन को भी पर्सन माना है, मतलब भगवान को भी पर्सन माना है। और अगर भगवान भी ये पांच कंडीशन क्या कर देंगे तो भगवान को भी क्या करना पड़ेगा? टैक्स देना पड़ेगा। ओ माय गॉड देखी थी ना आपने, वो तो भगवान को भी क्या देना पड़ेगा? टैक्स। अगर भगवान ने भी पांच कंडीशन, लेकिन इलेवन टू थर्टीन क्या बोलता है? अगर भगवान ने भी सेक्शन ग्यारह से तेरह की कंडीशन को क्या कर दिया तो भगवान की इनकम को भी क्या है, एग्जेम्प्ट कर दे। मतलब ट्रस्ट होता है ना, ट्रस्ट, चैरिटेबल और रिलीजियस ट्रस्ट, सेक्शन ग्यारह से तेरह में कुछ कंडीशंस है, वो कंडीशन पूरी कर दो उनकी इनकम एग्जेम्प्ट है। अगर कंडीशन पूरी तो बताओ इनकम क्या लगेगा? टैक्स। आप बताओ ट्रस्ट कैसे इनकम कमाता है? बहुत कमाता है। एक तो तुम, तुम लोग दो ही दिन जाते हो मंदिर, या तो उस दिन एग्जाम होते दिन रिजल्ट आए, बोलो, और रिश्वत दे के और आते हो, फिर बड़ी बड़ी बातें करके आते हो, अगर पास हो गया तो आग लगा दूंगा क्या, है ना, मंदिर बना दूंगा और ये कमरा बना दूंगा, बोलो, बड़ी बड़ी बातें कर देते हो। तो बताइए, तो आपने प्रसादी की, उसकी जगह किराए पे ली, तो, तो कमाई तो हुई नहीं ना बच्चों। लेकिन कोई भी ट्रस्ट अगर 11 टू 13 की कंडीशन को क्या कर दे, पूरी कर दे, उनकी इनकम भी क्या हो जाएगी, एग्जेम्प्ट। बताओ कौन कौन लोग हैं जिनकी इनकम एग्जेम्प्ट होती है? किसान, सेज वाले और मंदिर। क्या बोला मैंने? लेकिन इनको कंडीशन क्या करनी पड़ेगी, पूरी। तुम्हारे पेरेंट्स की इनकम एग्जेम्प्ट अभी तक चर्चा हुई नहीं, केवल तीन लोग, कौन? किसान, मंदिर और कौन सा, सेज। अब बात करते हैं, मतलब कानून कौन बनाता है? कानून गवर्नमेंट। कौन कौन सी गवर्नमेंट? या तो सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट। अच्छा, गवर्नमेंट किसकी बनती है? पॉलिटिशियन की, पॉलिटिकल पार्टी की। बोलो, अरे गवर्नमेंट किसकी बनती है? इन्होंने अपने फेवर में दो बातें लिखवा दी। किन्होंने? सारी पॉलिटिकल पार्टी ने। क्या हमको जो पैसा मिलेगा वो एग्जेम्प्ट है, हमको जो पैसा मिलेगा क्या, और हमको जो पैसा देगा उसको इनकम टैक्स में डिडक्शन मिलेगा। दो फेवर बातें बताओ, दो क्या? अगर हमको कोई क्या दे डोनेशन, तो उसको इनकम टैक्स में क्या देंगे? जीटीआई में से क्या देंगे? डिडक्शन। डोनेशन को भी, डोनेशन पर्सनल खर्चा होता है, और फिर हम जो कमाएंगे वो एग्जेम्प्ट है। बोलो, ये तो इन्होंने अपने फेवर के लिए कानून बना लिया, कहाँ हमारे लिए बना देते कि जो टैक्स पढ़ाते हैं उनके लिए इनकी इनकम भी क्या है, एग्जेम्प्ट है। हम भी खुश जाते हैं, बोलो, हमारे तो छोटे छोटे बच्चे हैं, बोलो बताओ कौन है चौथा आदमी? पॉलिटिकल पार्टी और इलेक्टोरल ट्रस्ट। इलेक्टोरल ट्रस्ट, देखो पॉलिटिकल पार्टी, देखो इनकम ऑफ पॉलिटिकल पार्टी, ये दोनों को एरो बना के लिख दो। इनकम ऑफ पॉलिटिकल पार्टी, ये इलेक्टोरल ट्रस्ट होता है, पॉलिटिकल पार्टी से जुड़ा हुआ है। Income of political party exempt, thirteen A और thirteen B, income of political party exempt. चलो बच्चों, मैंने एग्जेम्पशन भी आज पूरी बता दी। बताओ कौन कौन सी इनकम एग्जेम्प्ट होती है? टेन वन किसकी होती है? कौन कौन से लोग हैं जो जीएसटी और इनकम टैक्स की दुनिया से बाहर हो गए? किसान, ट्रस्ट, सेज और पॉलिटिकल पार्टी। और बताओ थर्टीन के बाद कौन सा सेक्शन आता है? फोर्टीन। और छोटी मोटी एग्जेम्पशन हम लोगों को मिलेगी, वो कहां मिलेगी? अदर एग्जेम्पशन। क्या बच्चों? तो टेन टू से टेन फोर्टी एट क्या है? अदर एग्जेम्पशन। आप जब भी मेरे मुंह से कोई बात सुनेंगे कि एग्जेम्प्ट है तो समझ जाना कहां लिखा हुआ है, टेन टू से टेन फोर्टी। क्या सेक्शन है? अदर एग्जेम्पशन। क्या है बच्चों? अदर एग्जेम्पशन। टेन टू से टेन फोर्टी एट क्या? अदर एग्जेम्पशन।
बोलो अच्छे बात समझ में आ गई क्या? क्या बोल रहा हूँ? जल्दी बताओ क्या बताया मैंने। टेन टू से टेन फोर्टी एट क्या है? अदर एग्जेम्पशन, ठीक है। अब बताओ बच्चों, हमारे सामने पूरी रूप-, रूपरेखा, जैसे मान लो आज मैं कुछ बोलता हूँ कि आपको ना अगर पेरेंट्स की इनकम माइनर में जुड़ती है ना तो पंद्रह सौ रुपये की एग्जेम्पशन मिलती है। कहाँ लिखा होगा? यहाँ लिखा होगा। अगर सैलरी में ना आपको ये अलाउंस मिलेगा ना, इतने रुपए एग्जेम्प्ट होगा, यहाँ लिखा होगा। अगर आपको ग्रेच्युटी मिलती है ना रिटायर होने पे तो उसको बीस लाख की एग्जेम्पशन मिलती है। जब भी मेरे मुंह से क्या सुनोगे? एग्जेम्पशन, वो यहाँ मिलेगा। बच्चों एक होता है एग्जेम्पशन, एक होता है डिडक्शन। क्या बोला मैंने? इनमें डिफरेंस क्या होता है? अगर मैं बोलता हूं कि कोई इनकम एग्जेम्प्ट है तो उसको दिखाते ही नहीं है, और मैं बोलता हूं कि डिडक्शन मिलेगा तो दिखा के लेस करते हैं। बताओ क्या बोला बच्चों मैंने? एग्जेम्पशन डिडक्शन में क्या फर्क होता है? एग्जेम्प्ट इनकम तो शो ही नहीं करते, it will not be part of the total income. और जो डिडक्शन होता है पहले इनकम दिखाओ और फिर क्या करो, लेस करो। बोलो बच्चों टेन वन किसकी इनकम एग्जेम्प्ट होती है? एग्रीकल्चर। टेन टू से टेन फोर्टी एट अदर एग्जेम्पशन। ग्यारह से तेरह ट्रस्ट, थर्टीन ए और थर्टीन बी पॉलिटिकल पार्टी। बोलो बच्चों बात समझ में आई नहीं आई? अब आपके सामने पूरे सेक्शंस क्या हो चुके हैं, अच्छी तरह से क्या हो चुके हैं, रेडी। चलो अपन छुपा देते हैं। बोलो कॉपी मत देखा करो। वन टू थ्री फोर, चैप्टर वन, पांच से नौ बस सर आप बताने वाले हैं। टेन वन एग्रीकल्चर, टेन टू से ten forty eight other exemption, ten double A sage की इनकम क्या होती है एग्जाम, ग्यारह से तेरह ट्रस्ट, थर्टीन है थर्टीन बी पॉलिटिकल पार्टी। पर्सन है, इनकम है, एग्जेम्प्ट नहीं है। अब बताओ चौथी कंडीशन क्या, तीसरी कंडीशन क्या हो गई? पर्सन है, इनकम है और वो इनकम एग्जेम्प्ट, उस इनकम को कहां लेके जाओ? हेड्स में। सैलरी का बताओ पंद्रह से सत्रह, house property B and P forty four, capital gain fifty five, other source total लगा लो, बोलो clubbing, undisclosed income, set off सत्तर से अस्सी और डिडक्शन। बोलो बच्चों कौन कहता है कि सेक्शन याद नहीं? अभी तो मैंने केवल ऊपरी लेवल पे बताया। बोलो मैंने आपसे वादा किया था तीन चार क्लासेस में आप सेक्शन बोलने लग जाएंगे। बोलो बाद में अब इनके अंदर के भी सेक्शन बोलने लग जाएंगे, ten two, ten three, ten four, ten five, सब पॉसिबल है बच्चों, तरीका आना चाहिए बताने का। समझ गए क्या बोल रहा हूँ यहाँ पे? तो खैर नहीं बोलो बच्चों, यहाँ तक की बात क्लियर है। अब बस मुझे इतना सा गैप बढ़ना है। तो देखो अब हम कहाँ पे, जैसे यहाँ पे इनकम टैक्स पे लगता है पर्सन होना चाहिए, इनकम होनी चाहिए, इंडिया में होनी चाहिए, वो एग्जेम्प्ट और उसकी टोटल इनकम पर्सन होना चाहिए, इनकम होनी चाहिए, इंडिया में होनी चाहिए, एग्जेम्प्ट नहीं होनी चाहिए। उस इनकम को हेड में लेके जाओ, salary, house property, B and P, capital gain, other source, सबका क्या लगा दो? टोटल। बच्चों की इनकम जोड़ लो, लॉस को क्या कर लो? माइनस, नोटिफाइड पर्सनल खर्चे और इन्वेस्टमेंट का क्या ले लो? Deduction, is equal to total income. और वो वैल्यू अगर ढाई लाख से क्या है ज्यादा। बोलो बच्चों बात समझ आ गई है बच्चों यहाँ पे? लास्ट बात, लास्ट बात, मान लो बच्चों एक आदमी, एक आदमी दस लाख रुपए कहां कमाता है? इंडिया में। और दस लाख रुपए कहां कमाता है? यूएसए में। एक आदमी दस लाख इंडिया में कमाता है और दस लाख, जैसे मैं हूं दस लाख इंडिया में कमाता हूं, दस लाख यूएसए में कमाता हूं, बताओ कितने पे टैक्स लगेगा? ये बोल रही है इंडिया वाले पे कितने पे? दस। और जैसे Sachin Ajmera मान लो दस लाख इंडिया में कमाता है, दस लाख अमेरिका में कमाता है, बताओ कितने पे टैक्स लगेगा? दस लाख। क्यों बताओ क्यों? और बाकी दस लाख पे यूएसए में। अगर तुम लॉजिकली मेरे से बात करो ना तो तुम बच्चों ने बिल्कुल सही जवाब दिया है कि जो इंडिया में कमाया उस पर इंडिया में टैक्स लगे, जो अमेरिका में कमाया। और बच्चों आपको इस बात का जवाब ना तो मैं दूंगा ना तुम दोगे, इस बात का जवाब देगा सेक्शन फाइव। कौन देगा? सेक्शन फाइव, जिसका नाम है स्कोप ऑफ टोटल इनकम। क्या नाम है बच्चों? Scope of total income, section five. क्या नाम है इसका? अभी रुक जाओ मैं लिखवा दूंगा सब। स्कोप ऑफ टोटल इनकम। और ये बोलता है इस बात का जवाब जो भावनाओं में हमने कह दिया उस पे नहीं होगा, लॉ के हिसाब से होगा। और लॉ क्या बोलता है? अगर तुम इंडिया के क्या हो, रेजिडेंट, और या क्या हो, नॉन रेजिडेंट। क्या बोला मैंने? इंडिया के क्या हो, रेजिडेंट, और क्या हो, नॉन रेजिडेंट। अब ये कौन होता है भाई? मतलब दस लाख इंडिया में कमाया और दस लाख अमेरिका में कमाया, कितने कमाए टोटल? बीस। बोलो कितने कमाया? अगर तुमसे पूछा तो बताओ दस पे टैक्स लगाना चाहिए, दस पे तो कहां लगेगा? अमेरिका में। बच्चों इसके लिए आपको सेक्शन फाइव पढ़ना पड़ेगा, वो बताएगा कितनी इनकम पे इंडिया में क्या लगेगा टैक्स। और सेक्शन फाइव क्या बोलता है बताओ? रेजिडेंट कौन है? तो इंडिया में हर व्यक्ति के दो स्टेटस होते हैं, क्या? रेजिडेंट और वर्ल्ड। इंडिया की आबादी कितनी है? एक सौ चालीस करोड़, और पूरे वर्ल्ड की मान लो सात सौ करोड़ है। कितनी है बच्चों? सपोज करो सात सौ करोड़। पूरे वर्ल्ड में चाहे वो बाहर विदेश देसी हो या हम लोग देसी है और फॉरेनर्स क्या है, पूरे वर्ल्ड में हर आदमी का इंडिया में दो स्टेटस है, रेजिडेंट और नॉन रेजिडेंट। पूरे वर्ल्ड में हर आदमी के कितने स्टेटस है? जो आदमी इंडिया में रिलेवेंट प्रीवियस ईयर में जिस साल की इनकम निकाल रहे हैं, अगर इंडिया में एक सौ बयासी डेज रहता है, कितने दिन?
वो इंडिया का रेजिडेंट है, और अगर उससे कम रहता है तो नॉन रेजिडेंट। क्या बोला मैंने बताओ? जो इंडिया में कितने दिन रहता है वो इंडिया का रेजिडेंट। अब बताओ बाकी लोग, तो मान लो आधी क्लास जो है वो बताओ 200 दिन इंडिया में रहती है, और ये वाले जो है ना ये 5 दिन इंडिया में रहते हैं, बताओ क्या होगा? तुम लोग तो क्या कहलाओगे? और ये, ये बच्चे यूएसए से पढ़ने आए हैं, सारे विदेशी है, और ये इंडिया से पढ़ने आए हैं। बताओ देसी हो या कोई मतलब नहीं है कहां पैदा हुए हो, कोई भी आदमी इंडिया में अगर 182 डेज रह लेता है वो इंडिया का क्या है? रेजिडेंट है। ओबामा, पुतिन, इमरान खान सब कहां पैदा हुए हैं? फॉरेन में। बताओ ये लोग इंडिया में 200 दिन आ जाते हैं, बोलो अब क्या कहलाएंगे? रेजिडेंट। और हम मान लो मैं मोदी जी बाहर चले जाते हैं बताओ, और इंडिया में मात्र 4 दिन रहते हैं, बताओ नॉन रेजिडेंट। तो इनकम टैक्स में नागरिकता से कोई लेना देना नहीं है, कौन कितने दिन रहा वो इंपॉर्टेंट है। और ये जो बात है वो बताएगा सेक्शन 6, कौन रेजिडेंट कौन नॉन रेजिडेंट कौन बताएगा सेक्शन 6। तो जल्दी से बताओ बच्चों क्या बोला मैंने। 10 लाख हमने इंडिया में कमाए और 10 लाख हमने, अब क्वेश्चन उठता है हम कितनी इनकम पे इंडिया में क्या देंगे टैक्स। इसके लिए हम किसके पास जाएंगे? सेक्शन 5। और सेक्शन 5 पहले बोलता है कि पहले तुम्हारा स्टेटस बताओ। क्या बताओ? स्टेटस। मैंने कहा मेरा स्टेटस क्या है? रेजिडेंट है। रेजिडेंट है क्या है बच्चों? फिर सेक्शन 5 पूछेगा कि बताओ पैसा अक्रूड कहां हुआ। क्या पूछेगा? पैसा क्या अक्रूड मतलब कहां कमाया, कहां कमाया और पैसा कहां रिसीव हुआ। क्या पूछता है? सेक्शन 5 तुमसे पूछेगा, मैं जवाब दूंगा, पहले तुम मुझे बताओ कि तुम्हारा पैसा अक्रूड कहां हुआ। अक्रूड मतलब मैं तुमको Jaipur में पढ़ा रहा हूं तो अक्रूड कहां हुआ? Jaipur में। तुम मुझे फीस मान लो मुंबई में देते हो तो रिसीव कहां हुआ? मुंबई में। बताओ रिसीव कहां हुआ? मान लो कहां? इंडिया में। और अक्रूड कहां हुआ? मान लो कहां हुआ? इंडिया में। रिसीव का मतलब सेक्शन 7 बताएगा, अक्रूड का मतलब सेक्शन। वापस समझो, सबसे पहले ये देखो कि हम पढ़ क्या रहे हैं और क्यों पढ़ रहे हैं। सर हम इसलिए पढ़ रहे हैं कि आपने बोला कि टोटल इनकम 2.5 लाख से ज्यादा होगी तो टैक्स लगेगा। अब हमारे साथ एक समस्या आ गई कि हमने 20 लाख कमाए तो टैक्स 10 पे लगेगा 20 पे लगेगा, क्योंकि 10 हमने इंडिया में कमाए और 10 हमने। तो इस बात का जवाब मैंने कहा जाके सेक्शन 5 से मिल लेना। सेक्शन 5 के बाद गया सेक्शन 5, सेक्शन 5 बताओ कितने पे टैक्स लगेगा। तो सेक्शन 5 कहता है पहले मैं नहीं बताऊंगा, पहले तू बता तेरा स्टेटस क्या है। मैंने कहा भारतीय नागरिक हूं। मतलब नागरिकता नहीं, तू बता तू रेजिडेंट है या नॉन रेजिडेंट। मतलब ये क्या होता है? बोला सेक्शन 6 से मिल लेना, वो बता देगा कि तू रेजिडेंट है या नॉन रेजिडेंट। ठीक है, अच्छा रेजिडेंट हो गया। उसके बाद तू बता तूने पैसा कहां कमाया? इंडिया में कमाया। कमाने का मतलब क्या होता है? 9 बताएगा। बता रिसीव कहां हुआ? बोला इंडिया में हुआ। ठीक है, अब सुन लो। अब बोला कौन रेजिडेंट आ, इधर आ रेजिडेंट, इधर आ, इधर।
उसको तिलक लगाया जाएगा, माला बनाई जाएगी, जा बेटा तू वर्ल्ड में कहीं कमा, तेरे को इंडिया में क्या देना पड़ेगा? टैक्स। वो कहा ये कौन सी माला, मैं तो माला उतार रहा हूँ, नहीं पहननी मुझे। बोला नहीं तेरे को तो देना ही पड़ेगा, तू भारत का क्या है? रेजिडेंट है, तू वर्ल्ड में कहीं कमाए क्या तेरे को टैक्स देना पड़ेगा। तुम नाराज हो गए, खूब नाराज हो गए, हो जाओ, कोई मनाने वाला नहीं है, कोई नहीं आएगा मनाने। तुम धमकी देते हो कि मैं छत से कूद जाऊंगा, तू पहले कूद, आप कूद कूद, कोई नहीं मनाएगा। तुम गलत देश में पैदा हो गए हो। हमारा देश का कानून क्या है? अगर जो इंडिया का क्या है वो वर्ल्ड में कहीं कमाए उसको क्या देना पड़ेगा? टैक्स। तो बताओ ये कितने पे देगा? बीस लाख। कितने पे देगा? बीस लाख। सर ये तो गलत बात है। मैंने कहा ना पहले आज छोड़ दो देश, इस देश में रहना तो यही करना पड़ेगा, यही मानना पड़ेगा तुमको। हाँ वो बात अलग है, फाइनल में जाके थोड़ी सी रिलीफ मिल जाती है, वो अलग है, बट जब तक कहाँ बैठे हो एंटर में, क्या सुन के जाओगे मेरे से बताओ? जो भारत का क्या है रेजिडेंट है, अक्रूड बाहर, रिसीव बाहर, सब कुछ बाहर, बट इंडिया में कितने दिन रह लिए? बस तुम्हारी कुंडली में काल सर्प योग आ गया, अब तुम्हें क्या देना पड़ेगा? टैक्स देना पड़ेगा। अब बताओ ये सुनकर तो नॉन रेजिडेंट की हालत तो और खराब हो गई होगी, वो तो बेचारा घबरा गया, वो मिलने ही नहीं आएगा। नॉन रेजिडेंट को बोला तू जरा इधर आ, तू, तू इंडिया में कब टैक्स देगा? जितना अक्रूड इंडिया में हुआ या रिसीव इंडिया हुआ, दोनों में से जो ज्यादा इंडिया में हुआ। पता है एनआरआई कब टैक्स देता है बताओ? या तो अक्रूड इंडिया में या क्या? अब बताओ अक्रूड कहां और तो बताओ ये भी कितने पे देगा? बीस। लेकिन मान लो अक्रूड रिसीव दोनों कहां हैं? दोनों कहां हैं? यूएसए और यूएसए, और तुम क्या हो इंडिया के, तो बताओ फिर टैक्स नहीं देगा। तो बताओ ये जो ओबामा, पुतिन, ये सब क्या है, रेजिडेंट है नॉन रेजिडेंट? बताओ ये इंडिया में कब टैक्स देंगे? या तो अक्रूड कहां या रिसीव कहां, और अगर दोनों बाहर और वो क्या है, तो वो टैक्स नहीं देंगे। बताओ रेजिडेंट का नियम, बताओ रेजिडेंट का क्या नियम है? हम लोग रेजिडेंट, हमारे लिए क्या नियम है? जल्दी से बताओ हमारे लिए क्या नियम है? हम वर्ल्ड में कहीं कमाए, क्या बोला मैंने? हम वर्ल्ड में कहीं कमाए, हमको टैक्स देना पड़ेगा। और एनआरआई कब देगा बताओ? या तो अक्रूड कहाँ हो या रिसीव कहाँ हो, अगर दोनों में से एक चीज भी कहाँ हो गई इंडिया में, बताओ वो क्या देगा? टैक्स देगा। बताओ ओबामा क्या है? ओबामा रेजिडेंट है नॉन रेजिडेंट? Non resident. बताओ ओबामा ने ये बगल वाला प्लॉट किराए पे लगा रखा है इंडिया में, लेकिन इसको किराया अमेरिका में मिलता है। अक्रूड कहाँ है बट मिलता कहाँ है? बताओ टैक्स देगा नहीं देगा? क्यों? अक्रूड कहाँ हो गया? इंडिया। बताओ रेजिडेंट कब टैक्स देता है? कहीं भी कमाए, क्या देगा? टैक्स। और नॉन रेजिडेंट अगर अक्रूड कहाँ या रिसीव कहाँ, दोनों में से बताओ वो इंडिया में क्या देगा? टैक्स। अब सुनो मेरी बात, दो तरह के लोग हुए, कौन? रेजिडेंट।
जवाब कौन देगा? फाइव। ये कौन बताएगा? सिक्स। अब सुनो, जैसे मैं हूं, अभी मैं तुमको पढ़ा कहां रहा हूं? अक्रूड कहां है? तो अक्रूड कहां हो रहा है? इंडिया। तो मुझे फीस कहां दोगे? बोलो रिसीव भी कहां? इंडिया। ओके सर, अक्रूड भी इंडिया और रिसीव भी इंडिया। बताओ कितने कमाए मैंने? पांच। मान लो एक बच्चा मेरे से इंडिया में पढ़ने आ रहा है, लेकिन वो नेपाल से पढ़ने आया है। कहां से आया है? नेपाल। मैंने कहा फीस दे। बोला सर मैं इंडिया में फीस नहीं लाया, मेरे पेरेंट नेपाल रहते हैं, आप अपना नेपाल में कोई बता दो, हम उनको दे देंगे। मैंने कहा ठीक है। तो, तो रिसीव कहाँ हुआ? आउटसाइड इंडिया। ये मैंने पांच कमाए। मैं दुबई घूमने गया और मैंने स्टेटस पे लगाया कि मैं दुबई आ रहा हूं, और बच्चों ने मेरा क्या देख लिया? स्टेटस। वहां पे दुबई के लोग भी CA CMA कर रहे होते हैं, तो मेरे को उनको पता लगा कि सचिन सर आ रहे हैं, तो किसी ने मेरे से वहाँ कॉन्टेक्ट कर लिया कि सर प्लीज़ आप दो दिन आ रहे हो, आप ये दो चैप्टर का बच्चों को ओवरव्यू देके समझा दो टैक्स क्या होती है। तो मैंने कहा पैसे लगेंगे। बोला सर पैसों की चिंता मत करो आप, हम देने के लिए तैयार है। ठीक है। तो बताओ अक्रूड कहाँ हुआ? दुबई। बोलो। अब मैंने कहा फीस, वो मुझे फीस देने लगे मान लो। मैंने कहा यार फीस कहाँ लेके जाऊंगा, एयरपोर्ट में मुझे पकड़ लेंगे, वो कहेंगे कहाँ से आए पैसे, तो मैं तो फीस तो मुझे आप इंडिया में ही दो। तो बताओ उन्होंने कहा ठीक है आप इंडिया जाइए, हम इंडिया भिजवा देते हैं। तो बताओ रिसीव कहाँ हुआ? बोलो कितने? पांच। मैंने दुबई में पढ़ाया, पेरेंट बोलते हैं हमारा तो इंडिया में कोई नहीं है, आपको लेना है तो यहां ले लो, अदरवाइज हमारा इंडिया दुबई में कोई नहीं है, मतलब इंडिया में कोई नहीं है। मैंने कहा ठीक है ला भाई पैसा तो ला, तू कहीं दे। अक्रूड कहाँ? बाहर। और रिसीव भी कहाँ? बाहर। बोलो बच्चों बात समझ में आई नहीं आई? बताओ ऐसे करके मैंने कितने कमाए? कितने कमाए? बीस लाख। दोनों इंडिया में, दोनों बाहर, और एक चीज कहां? इंडिया। बोलो अब हम दो लोग थे, हम दो लोग थे, एक इधर आओ। मान लो ये भी गई और मैं भी गया, और हम दोनों ने कितने कमाए? बीस लाख कमाए, सेम के सेम बीस लाख कमाए कमाए। अब इससे पूछा कि तेरा स्टेटस क्या है? बोला क्या है स्टेटस? रेजिडेंट। तो क्या होगा इसका आंसर? इसका स्टेटस अगर रेजिडेंट है ना तो ये वर्ल्ड में कहीं भी कमाए, बताओ तुम्हें क्या देना पड़ेगा? टैक्स देना। कितना हो गया? बीस। अब ये नाराज हो रही है, ये हो रही है, कुछ भी हो, बताओ क्या देना पड़ेगा? टैक्स। बात समझ आई? अब मैं बच गया, मैं बच गया, है ना। अब बताओ मैं कौन हूं? अब बताओ मैं कब टैक्स दूंगा?
अक्रूड इंडिया में या रिसीव इंडिया में? बताओ, दूंगा नहीं दूंगा? दूंगा। दूंगा नहीं दूंगा? एक चीज इंडिया में हो गई ना, दूंगा, बट टैक्स नहीं। बताइए सेम इनकम पे इसने तो 20 दिया और मैंने 15। बताइए due to your residential status. अब बोलो बच्चों, कोई भी अनजान आदमी मेरे पास आ जाए, जैसे तुम लोग मेरे सारे क्या हो, अनजान, मुझे क्या पता कौन कौन सी गलियों से आए बताओ। और एक बच्चा आता है गेट खोल के बकता बकता, सर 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 मैंने 20 लाख कमाए, 20 लाख कमाए, कितना टैक्स लगेगा? बताओ मैं ऐसे बोलूंगा पर्सन है, इनकम है, हेड में लेके जा, टोटल लगा 2.5 लाख माइनस का टैक्स लगेगा, ऐसे? या सबसे पहले से पूछूंगा, क्या पूछूंगा, तू रेजिडेंट है या? अगर वो बोलता है क्या, तब तो तू 20 पे टैक्स दे, 20 माइनस 2.5 लाख। अगर वो क्या बोलता है तो बताओ मैं सीधा 20 माइनस 2.5 लाख करूंगा या उससे एक क्वेश्चन करूंगा, क्या करूंगा? बोल अक्रूड कहाँ है? बोला बाहर है। बोल रिसीव कहाँ है? बोला बाहर है। बोला तू भी जा बाहर, तेरे पे कोई टैक्स नहीं लगे। बोले ये तो करेंगे ना बच्चों, क्या बोल रहा हूं। तो ये कोई भी अनजान आदमी आएगा, सीधा 20 लाख माइनस 2.5 लाख करके टैक्स लगा दोगे या पहले उसका स्टेटस पूछोगे? तो बच्चों टैक्स निकालना तो है चैप्टर 1 और स्टेटस निकालना है चैप्टर 2। तो ये कायदे की बात बताओ, हमको चैप्टर 1 पहले पढ़ना चाहिए या चैप्टर 2 पढ़ना चाहिए? इसलिए बच्चों मैं तो पूरे इंडिया में अलग चलता हूं, सबसे पहले कौन सा चैप्टर पढ़ाता हूं? चैप्टर 2, क्योंकि तुमने बोला ना कि सर चैप्टर 2 पढ़ना चाहिए, बोलो। और कायदे की बात क्या है? अरे चैप्टर 2 से तो डिसाइड होगा क्या कितनी इनकम पे इंडिया में क्या लगेगा टैक्स। टैक्स तो निकालना सीख लेंगे। इसलिए बताओ मैं हमेशा चैप्टर 1 पहले पढ़ाता हूँ या चैप्टर 2 पढ़ाता हूँ? चैप्टर, और चैप्टर 2 का नाम है रेजिडेंशियल स्टेटस। बोलो ना बच्चों, बात समझ में आई नहीं आई मतलब आगे बात पे। अब वो बीच में जो 8 लाइनें छुड़वाई थी, रह गई थी ना अपनी, वहां लिखो सेंटर में scope of total income, scope of total income. Online clear है आपको? ऑनलाइन
सर एक डाउट।
बोलो।
सर कोई बंदा दस लाख यूएसए वाले को भी टैक्स देना पड़ेगा।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, मैंने कहा ना आदमी छत से कूद जाए बट इंडिया मानेगी नहीं गवर्नमेंट, टैक्स तो देना पड़े, डबल टैक्स हो गया। वो बात अलग है कि फाइनल में सेक्शन 91 पढ़ोगे, 90 91, तो वहां पे एक थोड़ा सा आपको रिलीफ मिलता है एक केस में। अदरवाइज जब तक आप वहां नहीं पढ़ते तब तक तो क्या लगने वाला है बच्चों, टैक्स लगने वाला। तो बताओ डबल इनकम टैक्स लग गया ना, इसको तो बोलते हैं डबल टैक्स। क्या बोलते हैं बच्चों? डबल टैक्स। और कोई, और कोई? भूमिका अंशुल, तुमको कुछ पूछना है?
हाँ ठीक है, ओके बच्चों, यहाँ तक की बात क्लियर। क्लियर भी दो प्रकार के होते हैं, एक तो कॉन्सेप्ट क्लियर, एक सब कुछ क्लियर, पता नहीं क्या हो रहा है, है ना। आई होप कॉन्सेप्ट ही क्लियर होंगे बच्चों। ठीक है, चलो यहाँ पे चलो। अब नाउ वन, अब लिखा स्कोप ऑफ टोटल इनकम, देखो सेक्शन फाइव, सेक्शन फाइव इसका नाम है स्कोप ऑफ टोटल इनकम। छोटा छोटा लिखना बच्चों, जगह बचा के। सेक्शन फाइव में क्या लिखेंगे? Scope of total income. Scope of लिखो वेदर, सेक्शन फाइव लिख दिया ना आपने, लिखो whether income earn outside India, whether income earn outside India will be taxable in India or not, will be taxable in India or not, it will depend on following, it will depend on क्या? फॉलोइंग। देखो first residential status of a person, first क्या लिखेंगे? Residential status of person, residential status of, bracket में क्या लिखेंगे? सेक्शन सिक्स। ये बताता है स्टेटस कैसे निकालते हैं। B place of receipt, receipt कहां हुई? इंडिया, इंडिया के बाहर। Place of receipt, section seven. Place of receipt क्या है? Section seven. C place of accrual, place of accrual, accrued कहां हुई? सेक्शन नाइन। बोलो, जो रेजिडेंट होगा वर्ल्ड में कहीं कमाए क्या देगा? टैक्स। नॉन रेजिडेंट कब देगा? अक्रूड इंडिया या रिसीव इंडिया। अब बोलो बच्चों, आपके सामने ये पूरा जो अपना क्या था?
बोलो बच्चों, ये टेबल आपकी अब रेडी है। बताओ, पहला chapter basic chapter, RS, exemption और क्या क्या निकालेंगे अपन, जल्दी जल्दी बोलो, टोटल इनकम। अब जल्दी से बताओ, वन क्या है, one, two all definition, three previous year, four, five scope of total income, six residential status, seven place of receipt और नाइन प्लेस ऑफ अक्रू। वापस बोलो, one applicable, two definition, three, four charging section, five scope of total income. Five क्या है? Scope of total income. Six how to determine residential status, seven receipt, place of receipt और नाइन अक्रूड। पर्सन है, इनकम है, इंडिया में क्या है, टैक्सेबल है और वो एग्जेम्प्ट नहीं है। Ten one agriculture income, ten two से ten forty eight other exemption, ten double A cess, ग्यारह से तेरह ट्रस्ट, थर्टीन है थर्टीन बी पॉलिटिकल पार्टी। पर्सन है, इनकम है, इंडिया में क्या टैक्सेबल है और वो नॉट एग्जेम्प्ट। पर्सन है, इनकम है, इंडिया में टैक्सेबल और एग्जेम्प्ट। बताओ इनकम को कहां लेके जाओ, हेड्स में। पंद्रह से सत्रह house property, P and P, two eight C twenty four, capital gain, other source fifty six से फिफ्टी नाइन। इन सबका क्या लगाओ, टोटल। बच्चों की इनकम जोड़ लो, अनडिस्क्लोज इनकम जोड़ लो, बोलो बच्चों। उसके बाद क्या लेस कर लो, सत्तर से अस्सी नहीं लॉस। उसके बाद क्या आ जाती है, जीटीआई, और जीटीआई में से क्या ले लो, एटीसी से एटीयू के डिडक्शन इज इक्वल टू क्या, टोटल इनकम। और बोलो चार्जिंग सेक्शन में वो ताकत है जो तुमको इंटायर एक्ट का क्या दे रही है, ओवर। कह दो कि झूठ है, बोलो। अरे दिया नहीं दिया मुझे बताओ, यहाँ पे क्या बोल रहे हैं आप, है ना। ऐसे तो पूरे जीएसटी में क्या, ऐसे जीएसटी पढ़ोगे, ऐसे ही क्या पढ़ोगे, कस्टम पढ़ोगे। कभी भी कोई भी लॉ पढ़ लो, एक चार्जिंग सेक्शन में ऐसी ताकत होती है जो तुमको इंटायर एक्ट से क्या लाता है, घुमा के लाता है। चलो क्लास ओवर करने से पहले one two all definition, three four charging section, five scope, six RS, seven receipt, nine accrued, ten one agriculture, ten two से ten forty eight other exemption, ten double A cess, ग्यारह से तेरह ट्रस्ट, तेरह तेरह भी पॉलिटिकल पार्टी। पर्सन है, इनकम टैक्स पांच कंडीशन पूरी होने पे लगता है। पर्सन है, इनकम है, इंडिया में टैक्सेबल है, एग्जेम्प्ट नहीं है और उसकी टोटल इनकम।
और how to compute total income, जो भी इनकम हम कमाते हैं उसको कहां लेके जाओ, हेड। 15 से 59 हेड्स होता है, क्लबिंग, सेट ऑफ, डिडक्शन। तो बताओ पर्सन है, इनकम है, इंडिया में टैक्सेबल है, नॉट एग्जाम, हेड में लेके जाओ, बेनिफिट लो, माइनर की इनकम को क्या करो, माइन जोड़ो, क्लब लॉस को क्या करो, माइनस, और नोटिफाइड डिडक्शन ले लो, इज इक्वल टू टोटल इनकम। बात समझ में आ गई हो यहाँ पे? तो अब अपन कल कैरी करते हैं यहाँ पे, ठीक है ना। Thank you.